ये जो बात मैं आपको बताने जारा हूँ थोड़ी सी अजीब जरूर लगेगी लेकिन इसको डाइजेस्ट करना जितने भी डांसिंग सो वाले हैं जितने भी टेलिवीजन पे डांसिंग सो आते हैं आपका करियर बिल्ड हो आप एक सक्सेसफुल डांसर बने इस वासे उनको बिल्कुल भी मतलब नहीं होता इनको मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ TP से ये लोग अपना song launch कर से वाले वाले को क्रोडों होँ बस यहीं चाहते हैं के TRP बरकरार रहें लाको करोडों लोग हमारे सो को देखे अगर हम कोई सो लौग कर रहे हैं तो वो हिट हो अब वो हिट कैसे होगा वो होगा कंटेस्टेंट की वजए से किस कंटेस्टेंट को लिया जाए ताकि आपके हो सो के अंदर जान डाल सके और एक normal dancer सिरफ ये सोचता रहता है कि मुझे अपना career बनाना है इसलिए मैं उस सो में जाना चाहता हूँ मुझे एक successful dancer बनना है इसलिए मैं उस सो में जाना चाहता हूँ सिरफ इतना सोचना आपका selection नहीं करा सकता अगर आप थोड़ा सा reverse करें चीजों को थोड़ा सा reverse engineering यूज़ करें तो आपको समझ में आएगा कि आप ये भी उनको बताएं कि आप किस तरह से इन dancing सो के लिए एक बहुत बड़ा tool बन सकते हैं क्योंकि आपके सामने बैठने वाला जो judge होगा वो आपको सिरफ ये देखेगा कि आप television पर कैसे दीखोगे ठीक है आपका dance अच्छा है लेकिन आपका way of talk कैसा है आप किस तरह से अपने आपको present कर रहे हैं वो ये सब कुछ देखते हैं ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ हमने पुराने records को उठा कर देखा है जिन जिन लोगों ने dancing के साथ audience को entertain किया है वो आज एक successful dancer बने हुए हैं आप खुदी examples उठा कर देख सकते हैं जो लोग सिरफ dancing में ही रहे उनको आज लोगों ने भुला दिया है एक छोटा सा example आपको बताऊंगा राघर जूइल के नाम आपने सुना होगा वो आज भी dancing field में काफी अच्छा कर रहे हैं आप इसके पीछे एक बज़ा तो यह है कि उनका dance भी काफी unique था काफी अच्छा था लेकिन जो दूसरा सबसे बड़ा factor आया कि वो एक काफी अच्छी comedy भी कर लेते हैं तो बस एक dancing show को यही चाहिए कि आप थोड़ा बहुत extra effort भी उनके साथ लगाएं तो आप कैसे judges के सामने यह दिखा पाओगे अपने आपको represent कर पाओगे कि आपके अंदर भी वो potential है आप भी television screen पे जंडे गाड़ सकते हो आप भी show के अंदर जान डाल सकते हो यह आप कैसे दिखा सकते हो अभी online audition आने वाले India's Best Dancer के कल से स्टार्ट हो जाएंगे Sony Live application के उपर मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको form fill करना है हाला कि मैंने already वीडियो में बताया हुआ है बट यहाँ पर यह पूरा जो online audition है लगभग एक महिने तक चलेगा 22 जनवरी से स्टार्ट होंगे और 18 फरवरी तक आपके चलने वाले हैं तो जल्दवाजी में कुछ भी upload करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको यह proof करना होगा कि आप television के लिए eligible हैं आप television पे काफी अच्छा कर सकते हैं इसके लिए आपको अपने dancing skill पे थोड़ा सा काम करना है क्योंकि आप बिना camera के तो काफी अच्छा कर लेते हैं जब आपके आगे camera रखा जाता है या आपकी video को shoot किया जाता है तो के अंदर भूस सारी गलतिया होती है इन गलतियों का आपको ध्यान देना है अब online registration आप form fill करेंगे तो दो वीडियो तो आपको बनानी पड़ेंगी different dancing style में और different dancing style आपको ऐसी करनी है कि वो बस आपको second round के लिए बुला ले बात करें second round की जैसी आप second round में पहुच इसको तो हम कह सकते हैं हाँ आपका dance कराया जाएगा लेकिन जो सबसे important point देखा जाएगा वो यही है कि आप camera को कैसे face करते हैं आपके facial expression कैसे हैं आप कितने friendly हैं आपका way of talk क्या है यह बहुँच जादा matter करेगा judges के दिमाग में सिरफ एक चीज़ चलती रहेगी कि जो मेरे सामने खड़ा है इसको अगर मैं screen पे ले जाता हूँ तो यह कैसा perform करेगा कैसा दीखेगा क्या लाखो लोग इसको जान पाएंगे या फिर नहीं क्या लाखो लोग इसकी वज़े से हमारे सोको देख पाएंगे या फिर नहीं उनके दिमाग में यह चलता है तो first round तो आपकी dancing skill पे clear होगा लेकिन second round आपके उपर clear होगा आपकी dancing skill तो उन्होंने देख ली first round में लेकिन second round में आपको यही prove करना होगा कि आप क्या चीज हैं आप किस तरह से लोगों को जोड कर रख सकते हैं लोग आपको देखने के लिए मजबूर हो जाएंगे आपके अंदर ऐसी क्या काबलियत है तो इसके उपर आप काम कर सकते हैं क्योंकि पूरा एक मन्त पढ़ाएं आपके पास second round के लिए first round के लिए आपको दो वीडियो डालनी है different different dancing style में और वो dancing style इतनी unique होनी चाहिए इतनी जबर जस् second round में तुरंद बुला लिया जाए तो बस जल्दी वाजी में form को fill बिल्कुल मत करना यह सोचो के यार जल्द जल्दी से form fill करते हैं हमारा काम हट गया है इन्होंने जो बोला वो हमने दे दिया है अब selection होगा तो ठीक है नहीं होगा तो भी ठीक है यह सोचके चलोगे तो फ percent select करें second round के लिए यह चीज आपको ध्यान देनी है बाकी तो सब आपके practice के उपर है आपके उपर है कि आप कैसा perform करते हैं और मैं आपको कल बता ही दूँगा मैं जल से जल कोसिस करूँगा कैसे आपको sony lip पे अपना form fill करना है बाकी आप खुद से भी try कर सकते हैं और फोड़ा सा time लगा कर आप अपना registration form fill करेंगे तो अच्छे से हो जाएगा और कोई update आप जानना चाहते हैं कुछ भी आप जानना चाहते हैं इंडियास बैस डांसर के बारे में वीडियो के नीचे comment कर सकते हैं अगर वैसे तो मैंने इसके उपर dedicated समझा रखा है कि किन किन च कि अगया प्सके मैंसुआ से च अभी आप कर अभीenne